Scorpio, welcome to Arya angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपने लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर आपके लिए रीडिंग लेके आई हूँ और हम देखने वाले Full Moon पे आपके लिए क्या मैसेजेस है। चलिए आइए देखते हैं। Cards please guide Scorpio. Okay okay, तो यहाँ पे आपसे कहा जा रहा है कि अपने फ्लॉज को गिनना बंद करिए, ठीक है? अपने फ्लॉज को गिनना बंद करिए। अगर आप बहुत ज़्यादा खुद को कम आंक रहे थे तो भी कहीं ना कहीं गलत है, सच सामने आ रहा है। और बहुत ज़्यादा समझ रहे थे खुद को, ओवर स्मार्ट कर रहे थे तो भी आपके सामने आपका सच आ रहा है। एंड शायद ये ज़रूरी है, कभी-कभी ईगो डेथ होना भी ज़रूरी है खुद की, और कभी-कभी खुद का कॉन्फिडेंस बढ़ना भी ज़रूरी है कि मैं क्या हूँ, I accept my self, मैं जो भी हूँ, मेरा कलर, मेरा कॉम्प्लेक्शन जो है, मेरा, मेरी बॉडी जैसी भी है, मैं खुद को एक्सेप्ट कर रहा हूँ, एक्सेप्ट कर रही हूँ, चाहे जो भी है, ठीक है। मैं ऐसी ही हूँ, ठीक है, ये मेरी आइडेंटिटी है, मैं अलग हूँ, मुझे किसी और की तरह नहीं बनना। मैं क्यों बनूँ किसी और की तरह? मैं जो हूँ, जैसी हूँ, मैं बढ़िया हूँ। हाँ, मैं सेल्फ इम्प्रूवमेंट ज़रूर करूँगा या करूँगी, बट मुझे किसी और को कॉपी करने की ज़रूरत नहीं है। जो मैं हूँ वो मैं हूँ। इससे आप प्यार कर रहे हो एंड डिवाइन आपको प्रोटेक्ट कर रही है, ठीक है। अगर किसी और ने आप पे सवाल उठाए हैं तब भी आप खुद के लिए स्टैंड ले रहे हो, खुद को एक्सेप्ट कर रहे हो। और अगर आपको कोई सेल्फ डाउट है अपने आप को लेकर, मैं ऐसा, मैं वैसा, मेरे फ्लॉज, तो वो भी अब मुझे ऐसा लग रहा है कि वो फ्लॉज और फ्लॉज नहीं रहेंगे आपके लिए, ठीक है। ये बात है, मैं ऐसा ही हूँ, मैं ऐसी ही हूँ। हाँ, मुझे पता है मुझे इसमें इम्प्रूवमेंट करनी है, मैं ज़रूर करूँगा, बट मैं इसके लिए सॉरी नहीं हूँ कि मैं ये नहीं कहूँगी मैं बुरी हूँ या मैं ऐसी हूँ या मैं वैसी हूँ, मैं ऐसी ही हूँ, ये आइडेंटिटी है, ठीक है। ये मैं देख पा रही हूँ। दूसरा, आप अपने आप से प्यार करते दिखाई दे रहे हो, यूनिवर्स आपसे प्यार करता दिखाई दे रहा है, यूनिवर्स आपको प्रोटेक्शन देता दिखाई दे रहा है Scorpio, ठीक है। आइए देखते हैं और क्या मैसेज है आपके लिए। ओके, दो कार्ड खुद ब खुद आए हैं तो हम इसको ज़रूर लेंगे। मे बी कोई ऐसी चीज़ है, कोई लॉस आपने देखा है, उस उस चीज़ का बहुत दुख मना रहे हो, ठीक है। कोई लॉस आपने देखा, उस चीज़ का कोई दुख है आपको बहुत ज़्यादा। ग्रीफ का कार्ड आया है, बुरा वक्त आता है, लोग हमें छोड़कर जाते हैं, ठीक है। लोग इस दुनिया में आते भी हैं और हमारी लाइफ, हमारी लाइफ और हमारी फैमिली से जुड़ते भी हैं, ठीक है। बट इसका शोक ज़्यादा दिन तक मत बनाओ। कभी-कभी कहते हैं जो उनकी जो डेथ हो जाती ना, ये तो मैं आपको ऐसे जोड़ जोड़ूंगी कि आपकी लाइफ से हो सकता है कोई लॉस हो गया, कोई चला गया, कोई छिन गया आपसे। पर अगर डेथ को इतना पॉजिटिव वे से देखना है कि वो उस पर्सन की, उस, उस सोल ने अपना, अपनी लाइफ साइकिल पूरी कर ली है, अब वो उसका रीइंकार्नेशन का समय आ चुका है, वो दूसरी बॉडी में जाएगा, ठीक है। अब वो यूनिवर्स में जाएगा, अब वो इस, वो अब ईश्वर से मिलेगा, अब वो हेवन को चूज़ करेगा, ठीक है। ये जो है अर्थ, अर्थ क्यों कहूँगी, ये जो जीवन है, यस, ये दुखों का सागर है कहा जाता है, वो इस दुख से मुक्त हो गया है, ठीक है। तो यस, कहते हैं ना अच्छे लोग ही पहले क्यों चले जाते हैं, अच्छे लोग, वो अच्छे लोग अपना कर्म करके चले जाते हैं, वो फ्री, उन्होंने अपने अच्छे कर्म कर लिए, उनका ख़त्म, ठीक है। इसलिए अच्छे लोग पहले चले जाते हैं। और ऐसा सुना होगा शायद, आप भी बोलते होंगे। एंड मे बी ये जो ग्रीफ है ये वो दिखा रहा है कि आपने अपने लाइफ में कुछ खो दिया, उसका दुख शायद एक कहते हैं ना, दुख तो ख़त्म ही नहीं होता। <laughs> ये दुख कब ख़त्म होगा ज़िंदगी से? जिस दिन दुख ख़त्म हो गया उस दिन, उस दिन आप ख़त्म हो जाओ। क्यों कहते हैं कि हमेशा रेस्ट इन पीस, उसको क्यों कहते हैं? क्योंकि तभी पीस मिलता है, ऐसे लाइफ में कोई पीस नहीं आता, ठीक है। लाइफ में अप डाउन, अप डाउन, एडवेंचर्स हैं बहुत सारे। तो ये लॉस है, कोई बात नहीं, हमारी लाइफ में लोग आते हैं, लोग जाते हैं, ठीक है। लोग, हो सकता है किसी पर्सन को खोया है आपने, कोई चला गया आपके लाइफ से, तो ये पार्ट ऑफ लाइफ है, ये आपकी लाइफ नहीं है। आप हो, आपकी प्रायोरिटी, आपकी जर्नी ख़त्म नहीं होती इसी किसी के आने से, किसी के जाने से, ओके। इस चीज़ को ध्यान रखना है, ठीक है। आइए देखते हैं पर्सपेक्टिव। मुझे दिख रहा है आपको खुद को लेके आपका पर्सपेक्टिव कोई चेंज होता दिखाई दे रहा है। कोई फियर है आपको किसी चीज़ का खुद को लेके, तो आपको मैं बता दूं, आपको डिवाइन कह रहा है आप प्रोटेक्टेड हो इस चीज़ को लेके, ठीक है। दूसरा, यहाँ मुझे दिख रहा है कि आपका पर्सपेक्टिव चेंज हो रहा है खुद को लेके, स्पेशली ट्रुथ आया है यहाँ पे मिरर में, वो पर्सन अपने आप को देख रही है। कोई ट्रुथ हो सकता है किसी चीज़ को लेके भी सामने आए, ज़रूरी नहीं किसी आपको खुद का कोई सच हो, किसी चीज़ को लेके भी आपके सामने सच आ रहा है और अब आपको पता चला है कि अच्छा ऐसी नहीं थी चीज़ें, ऐसी थी, ठीक है। अभी तक आप कुछ और तरीके से सोच रहे थे, क्यों? क्योंकि उतनी ही इन्फॉर्मेशन आपके पास थी। अब इन्फॉर्मेशन और बढ़ गई, आपको ज़्यादा नॉलेज है इस चीज़ के बारे में, तो आप उसका कॉइन का दूसरा साइड भी देख पा रहे हो, ठीक है। ये पर्सपेक्टिव, पर्सपेक्टिव वही होता है चेंज, जितनी आपके पास इन्फॉर्मेशन होती है उसी बेसिस पे आप सोच रहे होते हो, ठीक है। वही चीज़ है, नज़रिया कभी भी बदल सकता है किसी का, ठीक है। और कहो तो, चाहो तो चाह कर भी किसी का नज़रिया नहीं बदल सकते, जब तक वो खुद नहीं चाहता, जब तक वो इन्फॉर्मेशन उसके, उसके में ऐड ऑन नहीं होती कि ऐसा भी हो सकता है, जब तक वो खुद एक्सपीरियंस नहीं करता, बहुत एक्सपीरियंस पे बात होती। तो ये सब आपका पर्सपेक्टिव चेंज हो रहा है, चीज़ों को देखने का नज़रिया आपका बदल रहा है, आप ग्रो कर रहे हो, विजडम आ रही है आप में, ठीक है। अब बस आप एक तरीके से नहीं सोच रहे हो, आप कॉइन का दूसरा साइड भी देख रहे हो। आइए देखते हैं।
मून कार्ड से आपके लिए क्या मैसेज है, क्या गाइडेंस है यहाँ पे। What do you need to release? आपको कोई डर, कोई फियर, कोई शोक, कोई लॉस, एनजाइटी, कोई डिप्रेशन रिलीज़ करने की ज़रूरत है। रिलीज़ करिए। कोई डाउट, सेल्फ डाउट रिलीज़ करने की ज़रूरत है, ठीक है। रि-, पुराने बिलीफ, जैसे आप पहले सोचा करते थे लेकिन अब आपके परसेप्शन में, परसेप्शन में चेंज आया है, यस, उसको रिलीज़ करिए, ठीक है। जो आपको सर्व नहीं करती, जो पुरानी चीज़ें हो चुकी है, उनको रिलीज़ करिए, ठीक है। आइए देखते हैं, मे बी कोई ऐसा इमोशन है जो नेगेटिव इमोशन है। Show the world a real you. अब ये समझ में आ गया है अब आपको कि अब आपको बताना है कि आप क्या हो, आप क्या कर सकते हो, आप कौन हो, ठीक है। क्योंकि अब आप खुद को समझ रहे हो, खुद से प्यार कर रहे हो, खुद को एक्सेप्ट कर रहे हो, तो यही सही समय कि आप शो करो कि आप क्या हो। आइए देखते हैं और क्या मैसेज है आपके लिए। ओए, इसी को पहले हम लोग देखेंगे जो गिर गया था आपके लिए। पॉजिटिव चेंज है, अब आपकी लाइफ में पॉजिटिव चेंजेस आ रहे हैं, ठीक है। आइए देखते हैं यहाँ पे क्या मैसेज है आपके लिए। गुड कर्मा, यस, अब आपका अच्छा कर्मा अब आपको मिलेगा। अब आप गुड कर्मास का फल आपको मिलता हुआ दिखाई दे रहा है, या आप शायद अब आपके हाथों कुछ अच्छे कर्मास यहाँ पे कराने की बात हुई जा रही है। एक्सेप्टेंस, यस, इसकी ज़रूरत है एक्सेप्टेंस की। अब आप अपने लाइफ में चीज़ों को एक्सेप्ट कर रहे हो, खुद को एक्सेप्ट कर रहे हो। सेल्फ सेंटर, आप आपके लिए आप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो के एंड सेल्फ सेंटर होना बुरी बात नहीं होती है। अपने आप के बारे में सोचना पड़ता है, क्योंकि सब अपने बारे में ही सोच रहे हैं। कितना गिविंग करोगे अपने आप के बारे में, अपने बारे में भी सोचना ज़रूरी है ना। स्पिरिचुअल इंसाइट, येस, आप चीज़ों को आप स्पिरिचुअली देख रहे हो, हो सकता है स्पिरिचुअल अवेकनिंग हुई है आप में से कुछ लोगों की। वर्क एथिक, ओके, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप इन सब चीज़ों से, अ, कहते हैं ना कि, अ, समझौता नहीं करोगे। आपका काम करने का तरीका अलग है तो आप वैसे ही काम करोगे, या फिर हो सकता है इस वर्क एथिक में चेंजेस लाओ, जैसे परसेप्शन बदल रहा है आपका समय के साथ। नीड क्लोजर, हो सकता है आप किसी चीज़ को एंडिंग दे रहे हो, किसी को टाटा बाय बाय कर रहे हो, किसी के साथ कोई साइकिल एंड हो रही है, या किसी के बहुत करीब आ रहे हो। ओके, रिस्पेक्ट, आपकी लाइफ में आपकी रिस्पेक्ट बढ़ते हुए दिखाई दे रही है। शायद आपको लोग बहुत रिस्पेक्ट देने वाले हैं, या आप सबको रिस्पेक्ट दे रहे हो, या आप अपनी और दूसरों की बाउंड्रीज़ की रिस्पेक्ट कर रहे हो, जो हेल्दी बाउंड्रीज़ लोग सेट करते हैं। इस वजह से भी शायद आपका गुड कर्मास बन रहा है। अब आपको गुड कर्मास का फल, ऐसा जैसे मैंने बोला ना, ये मिलने वाला है। आपने कुछ तो रिलीज़ किया है, वो हो गया आपके बैड कर्मा, जिसका फल आपको मिलना था मिल चुका। आप मुझे दिख रहा है कोई साइकिल से आप बाहर आ रहे हो। ओके, तो ये थी आपकी रीडिंग। अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब my channel अभी तक नहीं किया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.